Lord Auckland. Lord Auckland का कार्यकाल 4 मार्च 1836 से 28 फरवरी 1842 ई तक था। Lord Auckland के कार्यकाल की महत्वपूर्ण घटना प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध मानी जाती है। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध एक हज़ार आठ सौ उनतालीस से एक हज़ार आठ सौ बयालीस ई के मध्य चला था। Lord Auckland के कार्यकाल में ही भारतीय छात्रों को डॉक्टरी की शिक्षा प्राप्त करने के लिए विदेश जाने की अनुमति प्रदान की गई थी। बम्बई आधुनिक नाम मुंबई और मद्रास आधुनिक नाम चेन्नई में मेडिकल कॉलेजों की स्थापना भी Lord Auckland के कार्यकाल में प्रारंभ की गई थी। Lord Auckland ने एक हज़ार आठ सौ उनतालीस ई में कलकत्ता से दिल्ली तक Grand Trunk Road GT Road की मरम्मत करवाई थी।